नमस्कार दोस्तों, QuriousBox में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी के डायरेक्शन के बारे में कि इसका डायरेक्शन किस तरफ जा सकता है। मैंने कुछ दिनों पहले एक वीडियो बना के अपलोड किया था जिसमें मैंने बताया था कि निफ्टी के लिए लगभग 10,600 और 10,620 का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जिसको ब्रेक करने में निफ्टी को प्रॉब्लम आ सकती है। और वैसा ही हुआ है कि 10,600 के लेवल को टच करके निफ्टी नीचे की तरफ आया है। अब हमको देखना है कि निफ्टी के ऊपर अभी भी बियर्स जो हैं, यानी कि जो बेचने वाले हैं, उनका प्रभाव अभी भी ज़्यादा है या फिर अब इन लेवल से बुल्स जो हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे, वो पोजीशन नई बनानी शुरू करेंगे, जिस वजह से मार्केट जो है और ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी रख सकता है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि निफ्टी का अगला सपोर्ट लेवल कहाँ हो सकता है, कौन से ऐसे लेवल्स हैं जहाँ पे निफ्टी जो है सपोर्ट लेके वापस बाउंस करने की उम्मीद रख सकते हैं हम लोग, और मार्केट में अभी और कितनी ज़्यादा गिरावट आने की संभावना है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आज हम अपने इस वीडियो में देखेंगे। हम निफ्टी का टेक्निकल एनालिसिस करके देखने वाले हैं जिसमें हमें पता चल जाएगा कि इनके लिए अगले सपोर्ट लेवल क्या निकल के आते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो है निफ्टी का डेली का चार्ट है, यानी एक कैंडल इसमें एक दिन के लिए रिप्रेजेंट करती है। हमने कुछ दिन पहले निफ्टी के चार्ट पे बात की थी जिसमें हमने ये एक जोन मेंशन किया था जहां पे हम बता रहे थे कि ये इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है जिसको ब्रेक करने में इसको प्रॉब्लम आ सकती है, जिसमें हमने देखा था 10,600 से लेके 10,620 जो है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन बना हुआ था। अभी इसी तरीके से अगर मैं इसी डेली चार्ट पे अगर हम इसको थोड़ा और छोटा करके देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि अगर इसमें मैं एक ट्रेंड लाइन को अगर बना के आपको इंडिकेट करके दिखाना चाहूँ तो उसमें भी आप देख सकेंगे कि ये जो इसकी एक ट्रेंड लाइन बनी हुई थी जहाँ पे निफ्टी ने एक तरीके से सपोर्ट लिया था और वहाँ से दो बार जो है निफ्टी बाउंस भी ले चुकी थी। अगर हम इसको हाईलाइट करेंगे तो आप देख सकते हैं ये एक ऐसा लेवल था जहां से निफ्टी ने एक तरीके से बाउंस लिया था। उसके बाद अगला जो निफ्टी का बाउंस लेवल आया था वो आप देख सकते हैं इस लेवल पे आया था। और उसके बाद कुछ महीनों के बाद जब निफ्टी ने बाउंस लिया था तो उसके बाद दोबारा से निफ्टी ने गिरावट दिखाई थी और जो उसका बाउंस था वो लगभग यही था कि 10,500 के लेवल को वो टच करके वापस से गिरावट ली थी और इसी ट्रेंड लाइन पे आकर के निफ्टी ने जो है सपोर्ट लिया था। लेकिन अब की बार वाली जो गिरावट आई है वो इस ट्रेंड लाइन के नीचे भी आ चुकी है और जो इसका प्रीवियस निफ्टी के लिए जो सपोर्ट एक तरीके से या रेजिस्टेंस जो बन रहा था उस रेजिस्टेंस को इसने सपोर्ट की तरह से कई दिनों तक टेस्ट किया, लेकिन उसके ऊपर निकलने में कामयाब नहीं हो पाई और जो इसकी ट्रेंड लाइन बनी हुई थी ऊपर की वो एकदम से ब्रेक होके नीचे के जोन में आ चुकी है। तो इसी वजह से और जो ग्लोबली कुछ कंडीशंस या ग्लोबली जो न्यूज़ आई हैं उस वजह से निफ्टी में और भी ज़्यादा बड़ी गिरावट आई है। तो अब अगर हम इसको थोड़ा जूम करके देखेंगे जिसमें हमको पता चल सकेगा कि इसके कौन से सपोर्ट ऐसे बन सकते हैं जहां पे निफ्टी एक तरीके से सपोर्ट ले सकता है, ऐसे लेवल्स के बारे में हम अभी देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकेंगे कि ये जो निफ्टी का एक जोन आया था जिसमें निफ्टी ने दो बार अपना रेजिस्टेंस लेवल दिखाया था, यानी कि उस लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रहा था। और अगर इसी को हम थोड़ा और विस्तार में देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि निफ्टी के लिए ये वाला जो जोन था लगभग 10,140 से लेकर के 10,180 या 190, तो ये एक लेवल था जिसको निफ्टी ने दो बार ऊपर जाते वक्त टेस्ट किया था और वहाँ से एक तरीके से डिप आया था। तो ये दो बार होने के बाद और जब निफ्टी ने इसको ब्रेक किया तो अगला जो था वो 10,600 का लेवल था। अभी निफ्टी जो है अगेन अपने उस स्ट्रॉन्ग अप साइड वाला जो रेजिस्टेंस उस समय बना हुआ था, अब उसी तरीके से ये इसके लिए एक तरीके से सपोर्ट का काम करेगा। तो अब जो इसके लिए सपोर्ट निकल के आता है स्ट्रॉन्ग वाला, जो कि निकल के आता है लगभग 10,050 का या फिर आप बोल सकते हैं 10,060 का, यानी कि 10,050 से लेकर 10,060 का एक ऐसा जोन निकल के आ रहा है जो कि निफ्टी के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है। और हो भी सकता है 10,060 से लेकर 10,200, ये जो 150 पॉइंट का जो गैप है या जोन है, हो सकता है इस जोन में निफ्टी कुछ दिन ट्रेड कर सकता है, इसमें कंसोलिडेट हो सकता है और उसके बाद आइदर ऊपर जाएगा और ऊपर जाता भी है अगर तो हमको 10,600 के लेवल को ध्यान में रखना पड़ेगा। जब कभी 10,600 के लेवल को क्रॉस करता है विद अच्छे नंबर ऑफ वॉल्यूम के साथ और अच्छे पार्टिसिपेशंस के साथ जो बड़े फंड हाउस होते हैं, तो ही हम ऐसा बोल सकते हैं कि निफ्टी जो है अपने अगले लेवल्स के लिए जा सकता है। और अगर इन केस किसी भी वजह से, किसी भी न्यूज़ की वजह से या सेलिंग की वजह से अगर निफ्टी जो है अपने इन सपोर्ट को ब्रेक करता है जो कि 10,000 एक तरीके से 60 का या 10,050 का आता है, तो उसके बाद जो अगला बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तो जो सपोर्ट निकल के आता है वो निकल के आता है लगभग 10,770 से लेके 10,650 के आसपास का, या हम बोल सकते हैं 10,630 के आसपास का इसका जो है अगला सपोर्ट निकल के आता है। तो अभी निफ्टी के लिए जो हम बोल सकते हैं एक तरीके से जो करंटली जोन बना है, जिस जोन के अंदर निफ्टी ने आज के दिन में, भले ही आप देख सकते हैं आज के दिन का ट्रेडिंग अगर आप देखेंगे तो उसने बहुत नीचे से किया था, लेकिन जो क्लोजिंग हुई है निफ्टी फ्यूचर की वो पॉजिटिव हुई है, मतलब कि जहां ओपन हुआ था उसके ऊपर जाकर के उसकी क्लोजिंग हुई है। तो अभी हो सकता है कुछ दिनों के लिए निफ्टी इसी जोन में कंसोलिडेट हो, लेकिन अगर इस जोन को वो ब्रेक करता है तो एक तरीके से हम ये भी बोल सकते हैं कि निफ्टी का ट्रेंड रिवर्सल हुआ है। और तो अगला जो जोन निकल के आता है वो लगभग 9750 से लेके 9650 का निकल के आएगा। तो यहाँ से अगर ब्रेक करता है तो आगे और 300 पॉइंट्स की डिप आने की पॉसिबिलिटी निफ्टी में बन सकती है। तो आइए अगर हम इसको फिबोनाची के हिसाब से देखें, फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से देखें, और अगर हम इसका जो निफ्टी का हाई बनाया था उस लेवल को जोड़कर जो निफ्टी ने कुछ दिन पहले अपना लो बनाया था जहां से निफ्टी को बाउंस मिला था, अगर उन लेवल को चेक करते हैं तो उसमें भी आप देख सकेंगे निफ्टी ने जो अपना कुछ लो बनाया था हाई बनाने के बाद वाला वो लगभग 10,280 के आसपास बनाया था। वहाँ से जो इसने बाउंस लिया था वो लगभग 38% का इसने बाउंस लिया था और ये जो था लगभग 10,630 के आसपास गया था। वहाँ से अगेन इसने जो है अपने प्रीवियस लो को ब्रेक किया है। अब अगला जो इसका लो निकलने की पॉसिबिलिटी आ तो उसके बाद वाला जो अगला लेवल निकल के आ रहा है वो लगभग 10,050 के आसपास का आ रहा है, जैसा कि हम पहले भी देख चुके हैं। लेकिन अगर 10,050 का लेवल भी ब्रेक हो जाता है तो अगला जो लेवल निकल के आता है वो लगभग 9,750 के आसपास का बनता है। तो ये जो दो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल एक तरीके से यहाँ पे अभी तो निकल के आ रहे हैं। अगर निफ्टी को बाउंस लेना है तो हो सकता है 10,050 के आसपास से वो वापस से बाउंस ले, लेकिन फिर भी 10,180 का जो एक लेवल है इन 150 पॉइंट के बीच में निफ्टी हो सकता है कुछ दिन कंसोलिडेट करे। लेकिन जब कभी अच्छे वॉल्यूम्स के ऊपर 10,200 के ऊपर की क्लोजिंग होती है तब उम्मीद की जा सकती है कि ये वापस से 10,400 तक के लेवल दिखाए। और निफ्टी को वापस से बड़ा बुल रन दिखाने के लिए 10,600 के ऊपर की या 650 के ऊपर की क्लोजिंग जब मिलेगी अच्छे वॉल्यूम्स के साथ और अच्छे फंडामेंटल बोल सकते हैं या फिर हम बोल सकते हैं कि अच्छी ग्लोबल पॉजिटिव न्यूज़ के बाद ही हो सकता है निफ्टी जो है अपने अगले न्यू हाइज की तरफ जा सकता है। लेकिन फिलहाल तो जो भी मार्केट में न्यूज़ जिस तरीके की चल रही है, जिस तरीके से बैंक से रिलेटेड बुरी खबरें आने में लगी हैं, ट्रम्प साहब के तरफ से कुछ ना कुछ बयान आ रहे हैं, तो उन सभी को देख के तो फिलहाल तो अभी ऐसा ही लग रहा है कि हो सकता है कुछ दिनों के लिए निफ्टी इसी जोन में ट्रेड करता रहे। तो आपको इस ड्यूरेशन में थोड़ा कॉशियस ट्रेड करना चाहिए। किसी भी बुरी न्यूज़ के ऊपर जो है निफ्टी बहुत बुरी तरीके से रिएक्ट कर सकता है टूवर्ड्स डाउन साइड में या फिर ऊपर के साइड में भी।
Dear Investors, अगर आप पहली बार मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं बहुत से इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड टॉपिक पे अपने वीडियो बनाता रहता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं म्यूचुअल फंड के ऊपर इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाया है कि कैसे आपको म्यूचुअल फंड बाय करना चाहिए, बेस्ट म्यूचुअल फंड कौन से हो सकते हैं, या तो ऐसे शेयर्स के बारे में बताता हूँ जो कि पोटेंशियल रखते हैं आगे आने वाले दिनों में आपको अच्छा रिटर्न दे सकें। और साथ ही साथ स्टॉक मैनिपुलेशन के बारे में बताता हूं, जो कि इन्वेस्टर को अवेयर करने के लिए रहता है कि उनको मार्केट में किन किन चीज़ों से बचना चाहिए। और इसी के साथ साथ मैं फाइनेंशियल प्लानिंग और IPO के बारे में भी इंफॉर्मेशन देता रहता हूं, जो भी लेटेस्ट IPO currently market में ओपन रहते हैं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे किसी भी स्टॉक के बारे में, IPO के बारे में या म्यूचुअल फंड से रिलेटेड जो भी मैं वीडियोस डालता हूं उसके बारे में अपडेट मिलते रहे। और जो बेल आइकन रहता है उस पर भी क्लिक करना ना भूलिएगा, ताकि आपको जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ आपको उसकी इन्फॉर्मेशन तुरंत ही मिल जाए।
दोस्तों, एज अ डिस्क्लोज़र मैं आपको बताना चाहूँगा, जो भी मैंने लेवल्स इस वीडियो में बताए हैं वो प्योरली टेक्निकल एनालिसिस के बेस पे बनाए हैं, या आपको मैं दर्शा रहा हूँ। ये मेरा पर्सनल जो टेक्निकल एनालिसिस मैंने किया है उसके हिसाब से ये लेवल निकल रहे हैं। हो सकता है कि अलग अलग टाइम फ्रेम के हिसाब से हर किसी के अलग अलग टेक्निकल एनालिसिस क्वालिटी के हिसाब से ये लेवल्स वेरी कर सकते हैं। तो आप एक बार अपनी तरफ से भी एनालिसिस करने के बाद ही किसी तरीके का कॉल लीजिएगा कि शेयर मार्केट में आपको कौन से लेवल पे पैसा लगाना है या कौन से लेवल पे आप बेचने के लिए तैयार हो सकें। मैं किसी को भी निफ्टी में बाय या सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। जो भी ये वीडियो मैंने बताया है सिर्फ एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए ये वीडियो बना के मैं आपको दिखा रहा हूँ।
दोस्तों, इस वीडियो से जुड़ा हुआ अगर आपका कोई भी सवाल है या सुझाव है तो उसे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मैं अपनी तरफ से आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।